आज हम आपको एक बेहतरीन संस्थान से अवगत कराने वाले हैं, जिस संस्थान का मकसद बिल्कुल साफ पानी की तरह है, जहां से आपको ऐसी ऐसी सुविधाओं के बारे में बताएंगे हम कि आप भी सुनकर भौचक पड़ जाएंगे। जी हाँ, ये हमारे पीछे जो आप देख रहे हैं मदर हेल्थ फाउंडेशन का सेंटर है और इस सेंटर के द्वारा लोगों को, बेगूसराय ही नहीं कहीं के भी लोगों को, जिन लोगों के पास आ, लोगों का अभाव है, उन्हें मरीज हैं, बीमार हैं, उन्हें कोई देख रेख करने वाला नहीं है, तो ऐस ये संस्था उनको ट्रेंड नर्सेस मुहैया कराते हैं। अगर उनके घर में देख रेख करने वाला कोई नहीं है तो देख रेख करने वाले लोग भी उप, उपलब्ध कराए जाते हैं। जेंडर के हिसाब से पुरुष को पुरुष और लेडीज़ को लेडीज़ की व्यवस्था दी जाती है। हम इन तमाम चीज़ों का विस्तृत रूप से आपको जानकारी देंगे। हम मिलेंगे कुशेश्वर पोदार जी से, जो कि स्नातक हैं और पिछले तीस सालों से बेगूसराय के धरती के लिए सामाजिक कामों में काफ़ी सरोकार रखते हैं। बहुत करीबी से बेगूसराय के वासियों को जानते हैं और बेगूसराय को क्या चीज़ की ज़रूरत रही है, उस ज़रूरत के लिए सदैव तत्पर रहे हैं। हम उनसे मिलते हैं और जानते हैं कि क्या कुछ सेवा प्रदान की जाती है मदर हेल्थ फाउंडेशन के द्वारा। ये फाउंडर हैं, मदर हेल्थ फाउंडेशन के डायरेक्टर हैं। सबसे पहले तो हम आपका स्वागत करेंगे कि इस तरीके का कार्यक्रम लेकर के, कंसेप्ट लेकर के आप बेगूसराय ज़िले में कार्य कर रहे हैं। इसके लिए आपको बीटी न्यूज़ के तरफ से बहुत बहुत बधाई, धन्यवाद। अब आप बताएं कि इस तरीके का कंसेप्ट आपके दिमाग में आया कैसे?
देखिए, हम शुरू से ही बेगूसराय ज़िला में एक से एक कॉन्सेप्ट लाते रहे हैं। पहला कॉन्सेप्ट था यहाँ बापू वृद्धाश्रम, जिसका तत्कालीन गवर्नर माननीय निखिल कुमार चौधरी जी के कर कमलों द्वारा शुभारंभ की गई थी। और यह सोच था कि जिन माता पिता के घर में कोई बच्चे नहीं हैं या जिन्हें घर से बाहर कर दिया जाता है, तो उस परिस्थिति में उनका देख रेख हम करेंगे। हमने बहुत दिनों तक इस तरह का सेवा किया, लेकिन जब देखे कि माता पिता स्वयं चलकर मेरे आश्रम में नहीं आ रहे थे, आश्रम बिल्कुल खाली खाली सा नज़र आता था। तो बहुत हमको दुख हुआ कि देखिए, एक तो देश में इस तरह का व्यवस्था नहीं है जहाँ निःशुल्क माता पिता का रखने खाने का प्रबंध होता है, चूँकि सरकार भी इसमें विफल है। जब हमने सेवा करना शुरू किया था तो बहुत कम संख्या में लोग आते थे मेरे यहाँ, घर घर गांव गांव हर एक पंचायत मुखिया जी पदाधिकारी संपर्क करते थे कि ऐसे माता पिता कहीं मिलते हैं तो उनकी सेवा के लिए हम तैयार हैं, हमारे यहाँ भेजिए। लेकिन दुर्भाग्य कहिए कि उस तरह का परिस्थिति नहीं बन पाई और सरकार के उदासीनता के चलते हमको बंद करना पड़ा। अब है, हमने फिर सोचा कि किस तरह से लोगों को हम अपनी सेवा दें, तो हमने मदर हेल्थ फाउंडेशन संस्था के माध्यम से मदर टेरेसा इंस्टीट्यूट का ये शिलान्यास किया, निर्माण किया।
जी।
उसके बाद बिहार सरकार के हेल्थ डिपार्टमेंट के द्वारा यहाँ बच्चों को निःशुल्क शिक्षा दी जाती है, जिसमें जीडीए और एचएचए का कोर्स होता है। तो अब रही कि सरकार कहती है कि आप प्लेसमेंट करवाओ, इनको रोज़गार दो, तो हमने सोचा कि रोज़गार के लिए कोई प्लेटफार्म नहीं है, कहीं भी हॉस्पिटल या चिकित्सालय में बच्चे जाते हैं वहाँ उनको कम सैलरी मतलब प्रोवाइड किया जाता है। तो हमने सोचा क्यों नहीं इससे माता पिता और बच्चे जो बीमार हैं, लाचार हैं, जिनका देख रेख करने वाला कोई नहीं है, तो उनकी भी सेवा की जाए। तब हमने mother health at home care सेवा का शुभारंभ किया है, जिसमें वैसे माता पिता, भाई बहन, बच्चे जिनका देख रेख करने वाला घर में कोई नहीं है, उनको हम सेवा प्रोवाइड करते हैं। जो व्यक्ति <clears throat> काफ़ी आर्थिक स्थिति से लाचार हैं उनका हम मुफ्त सेवा देते हैं, और जिनका आर्थिक स्थिति का कोई लाचारी नहीं है उनको कुछ शुल्क प्रोवाइड करना पड़ता है, जिससे चूँकि बच्चों को भी जिनको हम प्लेसमेंट करते हैं उनका भी तो कुछ सैलरी हक बनता है ना, वो कार्य के अनुरूप कुछ पैसा मिलना चाहिए। इस वजह से इस सेवा को हमने प्रारंभ किया है। अभी शहर में तीन चार जगह ये सेवा दी जा रही है। एक हमारे इधर बैंक मैनेजर साहब हैं जयंत जी, उनका भाभी काफ़ी लाचार बहुत दिनों से चल रही है, उनके यहाँ भी दो स्टाफ अभी काम कर रहे हैं। एक महमदपुर में थे मैनेजर साहब, उनके यहाँ भी एक अभी केनरा बैंक के मैनेजर थे ये आपका रजनीश जी, तो उनके यहाँ भी पत्नी काफ़ी बीमार थी।
अच्छा, एक चीज़ बताइए कि जो लोग कितने किलोमीटर के रेडियस में आपका ये?
हाँ। देखिए, पूरा शहर में नहीं, पूरा बिहार में जहाँ आपको इस सेवा का ज़रूरत पड़ेगा। अभी हमने शुरू में अभी शुरू किया है बेगूसराय, पूर्णिया, पूर्णिया में भी सेवा अब शुरू हो गया है, वहाँ भी हम सेवा प्रोवाइड कर रहे हैं। बट अभी मेरा प्रयास रहेगा कि पूरे बिहार में हम इस तरह का सेवा हर एक जिला कस्बा में दें।
जी।
इसमें आने वाले जो एक्सपेंसेस हैं उसको आप कैसे वहन करते हैं जब लोग निःशुल्क कराना पसंद करें करेंगे तो?
देखिए, जो निःशुल्क कराना पसंद करते हैं नहीं तो उनके पसंद से हम निःशुल्क सेवा नहीं देते हैं। जिनकी आर्थिक स्थिति काफ़ी ख़राब है, जिनका देख रेख करने वाला कोई नहीं है, उनको हम इस तरह का सेवा प्रोवाइड निःशुल्क करते हैं।
हम्म।
जो बच्चे जहाँ जिन, जिनकी संपन्नता है लेकिन उनका घर में देखभाल करने वाला कोई नहीं है, तो उनके यहाँ से जो भी पैसा मिलता है, जो हमारा शुल्क है, जो उनको चार्ज करते हैं।
अच्छा, देखभाल कहने से क्या तात्पर्य है? इसमें तो बहुत सारी बातें आती हैं।
हाँ, तो बहुत सारे जैसे जिन मान के चलिए एक पैरालिसिस का पेशेंट है, तो जिनके घर में सिर्फ वो है, पत्नी है और बाल बच्चे कहीं जॉब कर रहे हैं, उनके घर में कोई नहीं है कि उनकी लाचारी को समझे, समय से उनको दवा दे, समय से इंजेक्शन दिलावे, इलाज उनका चल रहा है।
हम्म। हम्म।
तो उस तरह की परिस्थिति में हम नर्सिंग जो परीक्षा पास करती है उस तरह के स्टाफ को भेजते हैं, जो पूरा मेडिकल मैंने सेवा प्रोवाइड करते हैं।
हम्म। अच्छा, नर्सिंग स्टाफ। अच्छा, ये जैसे खाने में अगर किसी को परेशानी हो रही है खाने वगैरह में?
तो उसका वो तो खाना खिलाने के लिए मेरा स्टाफ रहे मन रहता है, वो खाना भी खिलाता है।
हम्म हम्म।
मैंने केयर का फुल्ली केयर का जिम्मेदारी हम लेते हैं।
अच्छा,
उनका खाने का, स्नान करने का, टॉयलेट का, मतलब सारा कुछ।
उसकी प्रक्रिया क्या है? आपके यहाँ से सेवा लेने की कोई प्रक्रिया?
हाँ, प्रक्रिया है, वो हमें फ़ोन करेंगे, एक पेरेंट्स यहाँ आएंगे, <coughs> यहाँ से हमारे आदमी जाएंगे, उनके यहाँ देखेंगे कि किस तरह के व्यक्ति का ज़रूरत है, ज़रूरत के मुताबिक हम सेवा देंगे।
ज़रूरत के मुताबिक आप सेवा दें।
जी जी।
बहुत बहुत धन्यवाद। ये थे हमारे साथ कुशेश्वर पोदार जी, जिनके माध्यम से आप मदर हेल्थ फाउंडेशन एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसके द्वारा पूरे बेगूसराय नहीं पूरे बिहार में इन्होंने एक कंसेप्ट लाया है कि जिनके बच्चे फ़ॉरेन में काम कर रहे हैं या देश के अंदर ही हैं लेकिन दूर हैं, अपने माता-पिता के करीब नहीं हैं, अपने सगे संबंधियों के करीब नहीं हैं, अपने मित्रों के करीब नहीं हैं, तो ऐसे लोगों को अगर किसी भी प्रकार की मेडिसिन की अगर ज़रूरत है, समझ में आ रही है, या उनके बीमार हैं, उनको दवा समय से चाहिए, भोजन समय से चाहिए, उनके रख रखाव की जिम्मेदारी को बखूबी निभाने के लिए खड़े हैं कुशेश्वर पोदार। तो ये थे हेल्थ फाउंडेशन के डायरेक्टर। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।